तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 10th Maths NCERT का चैप्टर नंबर 13 एक्सरसाइज 13.3 का क्वेश्चन नंबर 7। सबसे पहले हम क्वेश्चन रीड करेंगे एंड देन हम इसका सॉल्यूशन सॉल्व करेंगे। A cylindrical bucket 32 centimeter high and with radius of base 18 centimeter is filled with sand. This bucket is emptied on the ground and a conical heap of sand is formed. If the height of conical heap is 24 centimeter, then find the radius and slant height of the heap. एक हमारे पास सिलेंड्रिकल बकेट है, इसमें 32 सेंटीमीटर उसकी हाइट है एंड जो रेडियस गिवन है हमारे पास 18 सेंटीमीटर गिवन है। यहाँ पर हम लिख लेते हैं सबसे पहले हाइट हो गई हमारी 32 सेंटीमीटर एंड रेडियस जो गिवन है वो 18 सेंटीमीटर गिवन है। सिलेंड्रिकल का सिलेंड्रिकल जो बकेट है हमारी उसकी बात हो रही है यहाँ पर। एंड अब जो इसमें बकेट में हमारी सैंड भरी हुई है जिसको मिट्टी बोलते हैं, अब ये जो मिट्टी है हमारी ज़मीन पर अगर हम इसको खलाएंगे तो हमारे कॉनिकल हेप जो है सैंड का फॉर्म हो रहा है, इसमें क्वेश्चन में बोला गया है। तो कुछ इस तरह का कॉनिकल हेप जो है वो फॉर्म्ड हो रहा है। यहाँ पर हमारी जो हाइट है कॉनिकल हेप की वो गिवन है 24 सेंटीमीटर। तो हमसे इसके रेडियस एंड स्लेंट हाइट हमसे पूछी गई है। रेडियस एंड स्लेंट हाइट जो होती है कोन की वो पूछी गई है, कोनिकल हेप जो होता है उसकी पूछी गई है यहाँ पर। तो हम जानते हैं जैसे कि कोई भी अगर एक सिलेंड्रिकल हेप है यहाँ पर जैसे कि गिवन है, इसमें अगर हमारी जो मिट्टी भरी हुई है अगर उसको हम ज़मीन पर अगर रख देंगे उसमें कोई भी नया आ, कोई भी हमारा फिगर अगर फॉर्म होता है तो वो जिसका वॉल्यूम पहले जो होता है वही जो नेक्स्ट बनता है उसके इक्वल होता है। तो हम जो दोनों वॉल्यूम होंगे इनको इक्वल प्लेस कर देंगे एंड देन यहाँ से फिर हम फाइंड कर लेंगे रेडियस एंड स्लेंट हाइट। तो सबसे पहले हम जो वॉल्यूम है उनके दोनों के उनको इक्वेट करते हैं एंड देन फिर सॉल्व करते हैं। Volume of cone is equal to volume of cylindrical bucket. यहाँ पर ये ऐसा क्यों हुआ, इसका कारण यही है, इसमें जो सैंड भरी हुई थी वो हमने ज़मीन पर अगर खलाई तो इसकी जो वॉल्यूम होगा वो जो कॉनिकल हेप बनेगा उसके इक्वल होगा। तो वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, one upon three pi r square H. And volume जो होता है सिलेंड्रिकल बकेट का हमारा क्या हो जाएगा, बकेट यहाँ रह गया ये लिखना, ये हो गया यहाँ पाई आर स्क्वायर एच। अब यहाँ पर जो हाइट है हमारे पास वो गिवन है सिलेंड्रिकल बकेट की, रेडियस भी गिवन है, एंड यहाँ पर हमारे पास जो रेडियस है हमारे पास कोन का वो हमें फाइंड करना है एंड स्लेंट हाइट फाइंड करनी है। अगर हम एक बार रेडियस फाइंड कर लेंगे तो यहाँ से हम स्लेंट हाइट भी आसानी से फाइंड कर सकते हैं। फिर यहाँ पर हाइट गिवन है, हाइट निकालते हैं, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा हमारा यहाँ। अब हम यहाँ पर आर एंड एच की जो वैल्यू है वो पुटअप कर देते हैं। रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल बकेट हमारे पास क्या था, 18 था, एंड हाइट जो थी वो 32 थी, एंड जो हाइट थी कॉनिकल हैप की वो 24 थी। यहाँ हम वैल्यू जो है पुट कर देते हैं, one upon three into R square, ये तो हमें फाइंड करना है आर तो, इंटू हाइट जो है वो हमारे पास क्या है 24 है, इज इक्वल टू में अब जो रेडियस है हमारे पास सिलेंड्रिकल बकेट की वो क्या थी 18 थी, 18 इंटू 18 इंटू हाइट क्या थी 32 थी, 32 हो जाएगा। अब ये हो गया, यहाँ से 3 से इसको 8 बार जाएगा हमारा, R square is equal to में क्या हो जाएगा 18 इंटू 18 इंटू 32 अपॉन ये हमारा 8 आ गया। अब इधर 8 से हम इसको 4 टाइम्स काटेंगे तो हमारा R square is equal to में क्या हो जाएगा 18 इंटू 18 इंटू 4 को कैसे लिख सकते हैं हम, 2 इंटू 2 लिख सकते हैं, हो गया। अब आर इज इक्वल टू में स्क्वायर है, इधर अंडर रूट आ जाएगा, तो अंडर रूट में आ गया हमारा 18 इंटू 18 इंटू 2 इंटू 2 हो गया। अब यहाँ से 18 का पेयर बन रहा है इंटू 2 इंटू 2, अब यहाँ से हमारा जो पेयर बन रहा है इसमें से एक बाहर आ जाएगा एंड 2 का भी एक बाहर आ जाएगा, तो रेडियस हो गई हमारी कितनी 36 सेंटीमीटर। हमसे एक तो रेडियस फाइंड करा रहा था, जो कॉनिकल हैब बना था उसका एक रेडियस फाइंड करा रहा था, एंड जो स्लेंट हाइट होती है वो फाइंड करा रहा था। तो स्लेंट हाइट का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, हमको पता है एल स्क्वायर जो होता है, एल जिसको बोलते हैं हम slant height is equal to में R square plus H square होता है, होता है, ये भी पता है। तो हमसे पूछ रहा है स्लेंट हाइट, स्लेंट हाइट किसको बोलते हैं, एल को। जब हम एल अगर हमें फाइंड करना है, जो हमारा यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है वो इधर आ जाएगा अंडर रूट की फॉर्म में, तो एल इज इक्वल टू में क्या हो जाएगा under root R square plus H square. Okay, यहाँ पर अब एल इज इक्वल टू में क्या हो जाएगा, आर क्या निकाला था हमने 36, 36 का स्क्वायर क्या होता है हमारे पास 36 का स्क्वायर प्लस में एच का स्क्वायर, मतलब कि एच क्या हमारे पास 24 है, 24 का स्क्वायर, तो एल इज इक्वल टू में कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स का स्क्वायर कितना होता है? Twelve ninety six plus five hundred seventy six होता है हमारा ट्वेंटी फोर का। तो हमारी एल जो है वो हमारा क्या आ जाएगा? अंडर रूट में eighteen hundred and seventy two. Okay, जब हम इनको ऐड करेंगे तो हमारा eighteen hundred and seventy two बन जाएगा। अब हम इसको, इसका एलसीएम लेकर हमें इसको फैक्टर करने पड़ेंगे। अब eighteen hundred and seventy two के अगर हम करेंगे तो हमारा क्या बनता है देखते हैं। टू से नाइन बार, टू से थ्री एंड वन इधर आ गया, टू से सिक्स, टू फोर जा एट, वन इधर आ गया, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट ये आ गया, टू से टू एंड टू से थ्री एंड टू से नाइन टाइम गया, सॉरी टू से टू बार गया एंड टू से थ्री एंड टू से कितनी बार गया, फोर टाइम्स, टू से वन, टू से वन सेवनटीन एंड ये हमारा जाएगा थ्री से जाएगा, थ्री से थ्री थ्री नाइन एंड टू आएगा इधर, फिर से थ्री से करते हैं, थ्री से वन एंड थ्री से थ्री से थर्टीन हो गया यहाँ। तो हम यहाँ से पेयरिंग कर लेते हैं एक बार, टू से टू के बन गए हमारे एंड ये हमारा थर्टीन आउट रह गया। तो two into two, two into two into three into three thirteen. तो हमारे जो पेयर बनेंगे टू इंटू टू, जो टू टू है into two into two into three into three into thirteen, ये हमारा यहाँ पर बन गया। जो हमारी एल आएगी, अब यहाँ से पेयरिंग कर लेते हैं, ये हमारे पेयर बन गए। थर्टीन जो हमारा पेयर नहीं बन रहा तो थर्टीन हमारा अंडर रूट में रहेगा, two into two into three, तो टू टू से फोर, फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। तो twelve under root thirteen centimetre हमारी क्या आ गई, एल आ गई, जिसको हम स्लैंट हाइट बोलते हैं। तो यहाँ होता है हमारा ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व। तो आपको वीडियो पसंद है इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.